आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन कह रहा है a man runs at a speed of 50 54 kilometre per hour, he covers a distance of 480 metre in time. तो बेसिकली अपन को स्पीड दे रखी है जो है 54 किलोमीटर पर आवर, अपन को डिस्टेंस भी दे रखा है जो है 480 मीटर, अपन को फाइंड करना है टाइम। अब अगर यहाँ पे अपन देखें तो स्पीड में जो लेंथ का यूनिट है वो है किलोमीटर और यहाँ पे है मीटर। तो अपन बेसिकली क्या करेंगे, किलोमीटर पर आवर को मीटर पर आवर में चेंज, मीटर पर सेकंड में चेंज कर देंगे। तो 54 को जब मैं फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करूंगा, क्योंकि आपके पास अगर कुछ भी दे रखा है किलोमीटर पर आवर में, उसको सिंपली फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करोगे तो वो मीटर पर सेकंड में आ जाएगा। और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 15 मीटर पर सेकेंड। तो 15 मीटर पर सेकेंड की अपने पास स्पीड हो गई। अब अपन को पता है कि जो स्पीड होती है वो होती है डिस्टेंस बाई टाइम। तो यहाँ से टाइम क्या आ जाएगा, टाइम आ जाएगा डिस्टेंस ओवर स्पीड। डिस्टेंस है 480 मीटर्स और जो स्पीड है वो है 15 मीटर पर सेकेंड की। तो जैसे इसको मैं डिवाइड करूंगा तो जो अपने पास टाइम है वो आ जाएगा, और वो आ रहा है 480 डिवाइडेड बाय 15, इसकी वैल्यू होती है 32। तो 32 सेकेंड्स में ये इतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, given distance 480 metre. I hope you understood. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।